नमस्कार, मैं हूं प्राध्यापक डॉक्टर राजेंद्र रघुवीर देशपांडे। मैं आप सबका मेरा Ayurveda Academy यूट्यूब चैनल में सहर्ष स्वागत करता हूं। आज की दवा है Drakshasava. द्राक्ष तो जाने माने ये फ्रूट्स हैं, सबको पता है ग्रेप्स के बारे में, हाँ, उसके बनाए हुए रेसिन्स भी आपको पता है। तो इससे बनाई हुई है आसव है Drakshasava करके, बेहतरीन नंबर एक का आयुर्वेद का टॉनिक आप समझ लीजिए। तो इसमें हम डिटेल में जाएंगे कि इसके घटक द्रव्य क्या है और उसकी एक्शन कैसी होती है। तो Drakshasava के घटक द्रव्य है, पहले तो द्राक्ष हो गया, उसके साथ शक्कर आ गई, देन शहद है, धाइटी के फूल है, कंकोल, लवंग, जायफल, मिरे, चातुर्जात, पिप्पली, चित्रक, चव्य, पिंपलमूल, चंदन और कर्पूर मतलब कापूर है। ठीक है, तो इसमें क्या करते हैं, ये Drakshasava बनाते समय पहले द्राक्षा या मनुका बोलते हैं, रेसिन्स लेके उसका काढ़ा बनाया जाता है। ठीक है, इस काढ़े में कंकोल इत्यादि द्रव्य के चूर्ण मिलाकर उसके साथ साथ शक्कर, दाइटी के फूल डाल देते हैं और वो छः महीने तक एयर टाइट बॉटल में या जार में रखकर उसके ऊपर संधान क्रिया की, की जाती है, अल्कोहलिक फर्मेंटेशन। इसके द्वारा ये Drakshasava बनाया जाता है। द्राक्ष जो है वो मधुर रस की है, मधुर स्वीट टेस्ट। हमेशा स्वीट टेस्ट आयुर्वेद ने कहा है कि ये न्यू, न्यूट्रिशियस है, है ना। हमारे जो कार्बोहाइड्रेट्स है वो बढ़ाने वाली है, एनर्जी बढ़ाने वाली है, शरीर का वर्धन करने वाली है, वजन बढ़ाने वाली है। तो मधुर रस हमेशा क्या करता है, एनाबॉलिक एक्शन बोलते हैं, इंग्लिश में क्या बोलेंगे, चयापचय में चय की प्रक्रिया, हाँ, जिसमें ज़्यादातर न्यूट्रिशियस वैल्यू ज़्यादा हो, ज़्यादा हो सकती है, मतलब है द्राक्षा में। उसके साथ साथ शीत गुण है, शीत गुण से भी क्या हो जाएगा कि पूरे शरीर की जो इरिटेशन है, धातुअग्नि की प्रक्रिया में धातु बनाते समय जो भी मेटाबॉलिक प्रोसेस होता है, वेयर टेयर हो, वेयर एंड टेयर होता है, वो कम हो जाएगा। प्रोटेक्शन का काम करती है, स्टेबिलिटी देने का काम शीत गुण से होता है। और धातु वर्धन, सबसे बड़ी वाली चीज़ कौन सी है, धातु वर्धन। आप तो जानते हैं आयुर्वेद का हिसाब से हमारे शरीर के मूलभूत कौन से घटक है, दोष, धातु और मल। ध्यान से सुनिए, इसमें दोष का मतलब फॉल्ट नहीं है <laughs> दोष का मतलब है वात, पित्त और कफ, ये बायो एनर्जीज हैं, हैं? धातु का मतलब मेटल नहीं है, मेटल नहीं। धातु का मतलब क्या होता है, बॉडी टिश्यूज। कौन से बताए सप्त धातु आयुर्वेद ने, रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा और शुक्र, ये सप्त धातु बोले हैं। ठीक है, तो ये सभी के सभी धातु के वर्धन हो जाता है, मतलब खून की हीमोग्लोबिन बढ़ जाएगा, मसल्स बढ़ जाएंगे, फैट का कंटेंट, लाइफ मेटाबॉलिक प्रोसेस अच्छा रहेगा, बोन स्ट्रांग हो जाएंगे, रिप्रोडक्टिव टिश्यू पर ये काम करेगा। तो ये Drakshasava धातु वर्धन करता करता है, मतलब बल्य होता है, उसके द्वारा हमारी शरीर में बल प्राप्त होता है, बॉडी स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। Drakshasava सिर्फ शरीर के ऊपर नहीं काम करता, मानस मन के ऊपर भी काम करता है। तो शरीर और मन दोनों का नरिशमेंट करने का काम ये Drakshasava करता है। Drakshasava से वात और पित्त का शमन हो जाता है।
जो वात पित्त कफ है उसमें क्या हो जाता है कि जब वात प्रकुपित हो जाता है तो शरीर में रूखापन, सूखापन, रुक्षता, ड्राइनेस बढ़ जाएगा। पित्त बढ़ने से क्या हो जाएगा, पित्त की उष्ण और तीक्ष्ण गुण होता है तो शरीर में वेयर एंड टेयर ज़्यादा हो जाएगा, डीजनरेशन ज़्यादा हो जाएगा, ऑटो इम्यून प्रॉब्लम ज़्यादा आ जाएंगे, है ठीक है, ठीक है। तो ये ऑटो इम्यून डिसीजेस में जब भी आपको लगता है कि हमारे शरीर में, पेशेंट के शरीर में ज़्यादा वेयर एंड टेयर है, हाँ, धातु क्षय हो रहा है, तो इस दफा उसमें वात और पित्त का प्रकोप ध्यान में रखकर जो वात और पित्त को शमन करने वाली दवा है वो है Drakshasava. Drakshasava से वात और पित्त का शमन हो जाएगा, वात की रुक्षता चली जाएगी, पित्त की उष्णता चली जाएगी, ठीक है। और शरीर में स्निग्ध गुण बढ़ जाएगा, शरीर में शीत गुण बढ़ जाएगा। इसी कारण द्राक्ष से बनाया हुआ ये Drakshasava जो है वो अनेक विध व्याधि में बल्य का मतलब टॉनिक जैसा आयुर्वेद वाले लोग इस्तेमाल करते हैं। तो Drakshasava is the best tonic in many diseases. Number one, पहला डिसीज है राजयक्ष्मा, ट्यूबरक्लोसिस, पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है। इसमें बुखार होता है, सर्व धातु जो है वो क्षीण हो जाता है, धातु क्षय हो जाता है और रुग्ण का जो वजन है वो धीरे धीरे कम हो जा लगता है। मतलब एनोरेक्सिया होता है, फीवर होता है, evening rise of temperature, weight loss होता है और पूरी की तरह से वीकनेस आ जाता है। तो ये सभी की सभी जो शिकायत है, तकरार है, वो Drakshasava से बिल्कुल कम हो जाएगी। इसके लिए इस राजयक्ष्मा में Drakshasava अमृत के समान माना जाता है, लाइक एम्ब्रोशिया। द्राक्ष ये मधुर रस की है, शीत गुण वाली है, पित्त प्रशमन करने वाली है। जो बुखार आता है तो उसका कारण पित्त प्रकोप होता है, तो पित्त का शमन हो जाने से बुखार कम हो जाएगा। बुखार की वजह से होने वाली दाह इत्यादि जो लक्षण है, burning sensation in the body, burning of hands and feet, वो भी कम हो जाएगा, बुखार कम हो जाएगा। और द्राक्ष मधुर रस और बल्य होने के कारण धातु क्षय धीरे धीरे कम होकर आपका पेशेंट, टीबी का पेशेंट का जो वजन है वो बढ़ जाएगा, भूख भी बढ़ेगी। हाँ, राजयक्ष्मा में एक बात अलग है कि जाठ-, जाठराग्निमांद्य उतना ज़्यादा नहीं होता। राजयक्ष्मा में, ट्यूबरकुलोसिस में जाठराग्निमांद्य ज़्यादा नहीं होता, फिलहाल धात्वग्निमांद्य बिल्कुल ज़्यादा होता है। मतलब धातु का पोषण जो है, जिसके लिए जो अग्नि लगता है धात्वग्नि, उसका, अ, जो है ना वो कम हो जाने से, डेफिशिएंसी होने से बहुत सारी, अ, वीकनेस आ जाता है। तो धात्वग्निमांद्य दूर करने का, धात्वग्नि प्रदीप्त करने का काम, धातु पोषण करने का काम ये Drakshasava के द्वारा होता है। हाँ, वस्तुतः ऐसे देखा जाए तो <coughs> आस्वारिष्ट स्वभावतः धात्वग्निवर्धन करने वाली होती है। फिलहाल ये Drakshasava में जो बहुत सारी घटक द्रव्य है उससे ये धात्वग्निवर्धन का काम अधिक अच्छा तरह से होता है। Drakshasava में द्राक्ष के अलावा उसमें क्या है, देखिए, लवंग है, चातुर्जात है, कंकोड़ है, पिंपड़ी, चित्रक, चव्य, पिंपल, मूल, मिरे, ये सब दीपन पाचन है। दीपन पाचन का मतलब, दीपन का मतलब एपेटाइजर और पाचन का मतलब कार्मिनेटिव। तो उससे भूख भी बढ़ेगी और जैसे जैसा पेशेंट खाते रहेगा वो पचन होगा, हजम होगा और वो वज, जो वजन है वो धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। इसमें जो मीरे है, ब्लैक पेपर, वो केवल जो अठारह अग्नि नहीं तो उसके साथ साथ वो मांस धातु अग्निवर्धन है। ध्यान से सुनिए, मांस धातु का अच्छी तरह से वो पोषण करके ये जो मीरे है वो मसल की जो क्वांटिटी और क्वालिटी है वो बढ़ जाएगी, ठीक है। तो ये इसके कारण Drakshasava में और कुछ द्रव्य ऐसी है जैसी कंकोल है, पिंपरी है, मीरे है, ये श्वसन मार्ग के ऊपर काम करने वाली दवा है। तो विशेषता उनका कार्यक्षेत्र, कंकोल, पिपली, मीरे का कार्यक्षेत्र फेफड़े, फुफ्फुस, लंग्स है। तो इसके द्वारा क्या हो जाएगा, Drakshasava के द्वारा फुफ्फुस को या लंग्स को स्ट्रेंथ मिल जाएगी, इम्यूनिटी उसकी बढ़ जाएगी। और राजयक्ष्मा में जो स्पेशली ट्यूबरक्लोसिस जो हमारी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में हो जाता है तो फेफड़े अफेक्ट हो जाते हैं, तो इसकी तंदुरुस्ती हो जाएगी। उसमें कापूर, कर्पूर करके, कैम्फर करके द्रव्य है Drakshasava में। इससे क्या हो जाता है कि जब ये का, का, एक्स, उसका एक्सहेलेशन हो जाता है, हमारे शरीर से जब कर्पूर निकलता है, वो एरोमेटिक है, तो उसको लंग्स के द्वारा बाहर निकलना पड़ता है। तो जब भी ये कर्पूर का एक्सक्रीशन हो जाता है, बाहर निकलता है, तो उसके साथ साथ वो फुफ्फुस का कफ शोधन करता है, ठीक है। और राजयक्ष्मा में होने वाले जो खांसी की तकलीफ है वो तुरंत Drakshasava लेने से कम हो जाएगी। तो इस तरह केवल राजयक्ष्मा में नहीं तो जहाँ भी आपको लगता है कि जीर्ण कास है, क्रॉनिक कफ है, जैसे कि ब्रोंकाइटिस है, स्मोकर्स कफ है, ब्रोंकियल अस्थमा है, इन सब लोगों में, या चाहे वो एच आई वी का पेशेंट हो जिसको ये खांसी की तकलीफ बढ़ गई हो, वेट लॉस है, एनोरेक्सिया है, कैंसर का पेशेंट हो, कई कबार उसको लंग का कैंसर हो गया और वो खांसी आ गई, बुखार चला रहा है, भूख नहीं लगती, तो इसी के में भी सब जगह पर आप ये Drakshasava जो है वो क्षुधा बढ़ाने वाली, धात्वग्नि को बढ़ाने वाली और बल्य होने के कारण वो सामान्यता एज ए जनरल टॉनिक के नाते ये बहुत काम में आती है। आ, कई कबार बिल्कुल मामूली से ही तकलीफ होती है कि बच्चे खाते नहीं हैं, या ओल्ड पेशेंट को because of the senile changes they just don't eat, जो भी एनोरेक्सिया की कंप्लेंट है, भूख न लगने की कंप्लेंट है, उसके लिए भी ये जनरल टॉनिक के तरह आप बिल्कुल दे सकते हैं। इसका दो से चार चम्मच समभाग पानी के साथ दिन भर में आपको दो दफ़ा देनी है। मेरे प्यारे दोस्तों, ये अच्छे अच्छे वीडियो मैं बनाता हूँ क्योंकि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिले। फिलहाल यहाँ पर हमेशा मैं डिस्क्लेमर नाते से बना बता देना चाहता हूँ कि यथावश्यक यथाकाल वैद्य की सलाह लेना बहुत ज़रूरत है। Ayurveda Academy में बहुत सारे एक्सपर्ट डॉक्टर्स मौजूद है, जिसको किसी को भी ये क्रॉनिक बीमारी है, ऑटो इम्यून डिसीजेस है, डायबिटीज़ है, हार्ट की बीमारी है और जो कैंसर है, तो हम सब की ट्रीटमेंट करते हैं। तो ज़रूर हमारे पास आप आ, मतलब व्हाट्सएप कर सकते हैं nine two two six eight one zero six three zero पर। कृपा करके ये वीडियो लाइक शेयर कर दीजिए और मेरा चैनल भी सब्सक्राइब कर दीजिए और जो बटन है प्रेस बटन, वो बेल का बटन वो प्रेस कर दीजिए, तो इससे द्वारा आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन की वीडियोस मिलते रहेंगे। ओके, आपको बहुत बहुत धन्यवाद, आपको शुभकामनाएं and take care and best of luck. Bye bye, see you in the next video. धन्यवाद।